एक कमेंट्स मैंने रिसीव किया था सरपंच कुमार जी का। सबसे पहले मैं उन्हें थैंक्स करना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था कि जो ऑफिस का हम रेंट पे करते हैं, इसकी एंट्री हमें कैसे पास करनी है tally prime में, ये उनकी क्वारी थी। नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ जो आप ऑफिस का रेंट पे करते हैं उसकी एंट्री आपको कैसे पास करनी है tally prime में। जो हम रेंट की सर्विस लेते हैं वो जो है टीडीएस के अंडर में फॉल होता है। टीडीएस का सेक्शन है 194 आई, इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट है पूरे साल में जो आप रेंट पे करते हैं, अगर टू लाख फोर्टी थाउजेंड तक अगर आप पे करते हैं तो उसका जो टीडीएस का रेट है टेन परसेंट आपको टीडीएस डिडक्ट करके एंड जिनसे आप रेंट की सर्विस ले रहे हैं उनको आप पेमेंट करते हैं। अगर आप टू पॉइंट फोर्टी यानी कि टू लाख फोर्टी थाउजेंड से नीचे का आप रेंट पे करते हैं तो वहाँ पे आपको टीडीएस डिडक्ट नहीं करना होता है। अगर सपोज़ कीजिए आप ऑफिस का रेंट पे करते हैं एवरी मंथ फोर थाउजेंड, फाइव थाउजेंड या फिर सिक्स थाउजेंड एंड पूरे ईयर का अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये बिलो टू पॉइंट फोर्टी होगा, यानी कि टू पॉइंट फोर्टी लैक्स के नीचे होगा, तो यहाँ पे हमें टीडीएस डिडक्ट नहीं करना होता है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप टीडीएस विदाउट टीडीएस कैसे आप रेंट की एंट्री पास करेंगे tally prime में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूवर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी कोई वीडियोस को मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि विदाउट टीडीएस आपको रेंट के एंट्री कैसे पास करनी है tally prime में। Tally prime को ओपन कर लीजिए। सबसे पहले हम देखेंगे कि कैसे आपको कंपनी को क्रिएट करना है। कंपनी पे क्लिक कीजिए एंड क्रिएट पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ से आप अपने न्यू कंपनी को क्रिएट कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है, मैं आपको शो करती हूँ। यहाँ देखिए कंपनी नेम में जो भी आपके कंपनी का नेम है वो टाइप कर लीजिए। आपके जो कंपनी का रजिस्टर्ड एड्रेस है वो आपको फिल करना है। आपकी कंपनी किस स्टेट की है, कंट्री क्या है, उसके बाद जो उसका पिन कोड है, टेलीफोन नंबर है, मोबाइल नंबर है, फैक्स नंबर है, ईमेल आईडी, वेबसाइट, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी है। और उसके बाद देखिए फाइनेंशियल ईयर बिगनिंग फ्रॉम, अगर आप कंपनी क्रिएट कर रहे हैं twenty two twenty three year में तो इसका बिगनिंग फ्रॉम डेट होगा फर्स्ट अप्रैल 2022। इसको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद इमीडिएटली आपका जो कंपनी है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा एंड कॉन्फ़िगरेशन वाला जो विंडो है वो ओपन हो जाएगा। तो कॉन्फ़िगरेशन आपको क्या करना है, टैक्सेशन में इनेबल गुड्स एंड सर्विस यहाँ पे आपको यस करना है। यहाँ पे देखिए जीएसटी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी होती है, जैसे कि जीएसटी रजिस्ट्रेशन डिटेल है, स्टेट क्या है आपका, रजिस्ट्रेशन टाइप क्या है, जीएसटी आर वन रिटर्न आप मंथली करने वाले हैं या फिर क्वार्टरली करने वाले हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर लीजिए। उसके बाद देखिए इनेबल टीडीएस वाला जो ऑप्शन है, अगर आप टीडीएस डिडक्ट करेंगे तो इस ऑप्शन को यस करके सारी इन्फॉर्मेशन टीडीएस से रिलेटेड आपको यहाँ पे फिल करनी है। बट यहाँ पे हम विदाउट टीडीएस रेंट पे की एंट्री करने वाले हैं, इसलिए इस ऑप्शन को हम नो करके सेव कर लेंगे। तो यहाँ पे इस ऑप्शन को मैं नो कर देती हूँ एंड एल्ट ए प्रेस करेंगे आप तो ये जो विंडो है वो सेव हो जाएगा, जो भी आपने कॉन्फ़िगरेशन किया है। अब मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ कि बेसिक्स लेजर को आपको कैसे क्रिएट करना है इस अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए। तो गेटवे ऑफ टैली से हम क्रिएट पे जाएंगे, उसके बाद हमें लेजर पे जाना है एंड यहाँ से आप अपने लेजर्स को क्रिएट करेंगे। तो मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है, मैं आपको शो करती हूँ। अल्टर पे हम क्लिक करेंगे, उसके बाद लेजर पे हम जाएंगे एंड यहाँ सबसे पहले मैंने उस पार्टी का लेजर क्रिएट किया है जिससे हम रेंट की सर्विस को लेने वाले हैं। तो यहाँ पे आपके जो लैंडलॉर्ड के अगर कंपनी का नेम है तो वो टाइप कर लीजिए, या फिर उनके पर्सनल नाम से भी आप क्रिएट कर सकते हैं लेजर को। अंडर आपको क्रिएट करना है सन्ड्री क्रिएटर्स के, maintain balances bill by bill yes कर लीजिए। एंड यहाँ देखिए नीचे इस टीडीएस, तो यहाँ पे इस ऑप्शन को हम नो रखेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे टीडीएस डिडक्ट नहीं करना है। इस लेजर से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर लीजिए, जैसे कि इसका पैन नंबर हो गया, अगर पार्टी रजिस्टर्ड है तो जीएसटी नंबर फिल कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट लेजर हम क्रिएट करेंगे रेंट एक्सपेंसेस का। अंडर हमें क्रिएट करना है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। अब यहाँ पे जो आप ऑफिस का रेंट पे करने वाले हैं वो अल्टीमेटली आपके बिजनेस के लिए, आपके कंपनी के लिए इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होगा, इसलिए हम इसका ledger under indirect expenses create करेंगे। इस जीएसटी एप्लीकेबल, तो यहाँ पे एप्लीकेबल आपको करना है। सेट अल्टर जीएसटी में यहाँ पे यस करके नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में परचेस टैक्सेबल एंड यहाँ पे टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल 18% टैक्स अप्लाई होता है। एंड टाइप ऑफ सप्लाई में आपको यहाँ पे सर्विसेज रखना है। एंड यहाँ पे देखिए टीडीएस वाला है तो यहाँ पे हमें नो रखना है क्योंकि हम यहाँ पे टीडीएस डिडक्ट नहीं करने वाले हैं। उसके बाद टैक्स के लिए सीजीएसटी वाला लेजर हम क्रिएट करेंगे अंडर ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में, then GST, CGST का हम कर रहे हैं इसलिए सेंट्रल टैक्स सेलेक्ट करेंगे एंड इसको एल्ट ए प्रेस करके आप सेव कर लीजिए। इसी टाइप से एसजीएसटी का हम लेजर क्रिएट करेंगे under duties and taxes, then GST, SGST का कर रहे हैं इसलिए स्टेट टैक्स आपको यहाँ पे इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है एंड इस लेजर को सेव कर लीजिए। तो इस टाइप से जो बेसिक्स लेजर थे वो सारे बेसिक्स लेजर को हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है।
इस अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए। अब अब हम यहाँ से देखेंगे कि कैसे हमें रेंट के परचेस की एंट्री पास करनी है। जो आप रेंट की सर्विस लेंगे उसकी एंट्री आपको कैसे पास करनी है विदाउट टीडीएस। तो यहाँ पे गेटवे ऑफ टैली से हम we press करेंगे। राइट हैंड साइड से आपको परचेस वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे हम सर्विस परचेस करने वाले हैं, इसलिए हम इसकी एंट्री इस वाउचर में करेंगे जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। अगर आपके पास इस टाइप का वाउचर ओपन नहीं है तो राइट हैंड साइड से चेंज मोड पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद अकाउंटिंग इनवाइस, यहाँ पे इस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे तो जो विंडो पे आपको शो हो रहा है इस टाइप से जो इनवाइस मोड है वो ओपन हो जाएगा। अब उसके बाद आपको इनवाइस नंबर फिल करना है, डेट फिल करना है एंड जिस भी पार्टी से आप इस सर्विस को ले रहे हैं उस पार्टी का नेम सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद पार्टिकुलर्स में आपको सेलेक्ट करना है रेंट एक्सपेंसेस जो हमने अभी जस्ट लेजर क्रिएट किया। अब यहाँ पे जो भी आप मंथली रेंट पे करेंगे, सपोज़ कीजिए फोर थाउजेंड कर रहे हैं आप, फाइव थाउजेंड कर रहे हैं, सिक्स थाउजेंड कर रहे हैं, जितना भी आप रेंट पे करते हैं वो अमाउंट आपको यहाँ पे कर लेना है। लेट सपोज़ हम यहाँ पे सिक्स थाउजेंड पे कर रहे हैं तो सिक्स थाउजेंड करेंगे एंड यहाँ पे हम C G S T, S G S T apply कर लेंगे क्योंकि लोकल पार्टी से हम रेंट की सर्विस ले रहे हैं, इसीलिए इसके ऊपर हम लोकल टैक्स अप्लाई करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं टोटल एंट्री हो गई है सेवन थाउजेंड एटी रुपीज़ की। ये हमने वन मंथ का किया है, इसी टाइप से आपको एवरी मंथ की एंट्री पास करनी है। तो यहाँ पे जैसे मैंने वन मंथ का आपको शो किया है इसी टाइप से आप कर सकते हैं एवरी मंथ का। एक और मैं आपको एंट्री पास करके शो करती हूँ, सेम परचेज वाउचर में करना है, सेम जो इनवाइस मोड है उसमें हम करेंगे। इसका डेट हम सेलेक्ट कर लेते हैं। जो हमने पहली एंट्री की थी वो हमने अप्रैल मंथ में किया था, सेकेंड वाली एंट्री हम करेंगे मई मंथ में। नेक्स्ट मंथ के लिए हम यहाँ पे एंट्री कर रहे हैं। जो इनवाइस नंबर है वो फिल कर लीजिए। उसके बाद जिस पार्टी से आप ये सर्विस ले रहे हैं उस पार्टी का लेजर आपको सेलेक्ट करना है। पार्टिकुलर में हम यहाँ पे रेंट एक्सपेंसेस लेंगे एंड जैसे कि हम रेंट पे कर रहे हैं तो एवरी मंथ का सेम होगा रेंट, तो यहाँ पे सिक्स थाउजेंड हम करेंगे। जब रेंट इंक्रीज़ होगा उस टाइम यहाँ पे फिगर चेंज होगी, उससे पहले आपका सेम फिगर रहेगा, अमाउंट सेम रहेगा। अब जो हमने एंट्री की है, अगर आप उसको बैलेंस शीट में एनालाइज करना चाहते हैं कि इस एंट्री का बैलेंस शीट पे क्या इम्पैक्ट हुआ है, तो बैलेंस शीट पे क्लिक कीजिए, करेंट लायबिलिटीज़ पे, सन्ड्री क्रेडिटर्स पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए जो हमने एंट्री पास की थी आप देख सकते हैं अप्रैल मंथ में आपको एंट्री शो हो रही है, मैंने ब्लू कलर में हाईलाइट किया है। मई मंथ में भी आप देख सकते हैं। इसी टाइप से एवरी मंथ आपको एंट्री पास करनी है, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, कंटिन्यूस टाइप से आप इस एंट्री को पास करेंगे। नीचे आपको टोटल शो होगा क्रेडिट साइड में जो भी बैलेंस होगा। अब यहाँ पे ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में जब आप क्लिक करेंगे तो जो टैक्स वाली अमाउंट है वो आपको यहाँ पे शो होगी। सी जी एस टी में आप देख सकते हैं आपको अमाउंट शो हो रही है। इसी टाइप से आप एस जी एस टी में देखेंगे तो आपको वहाँ पे भी शो होगा। तो इस टाइप से आप ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में जाके टैक्स वाली अमाउंट को भी एनालाइज कर सकते हैं बैलेंस शीट के अंडर में।
अब यहाँ पे हम देखेंगे जो हमने रेंट एक्सपेंसेस किया था तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आप एंटर प्रेस करेंगे। अब आप यहाँ देखेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो रेंट एक्सपेंसेस के अंडर में आपको ट्वेल्व थाउजेंड यानी कि विदाउट जीएसटी वाली अमाउंट आपको यहाँ पे शो होगी, जो कि आपके बिजनेस के खर्चे में आती है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में शो होती है। अब मैं आपको शो करती हूँ, अगर आप लेजर एनालाइज करना चाहते हैं तो गो टू में जाइए, लेजर रिपोर्ट्स में जाके आपको यहाँ पे पार्टी का लेजर ओपन कर लेना है। ऑल्ट एफ टू प्रेस करके आप डेट चेंज कर लेंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं हमने जो दो परचेस की एंट्री पास की थी वो दोनों एंट्री हमें यहाँ पे शो हो रही है। टोटल अमाउंट आपको यहाँ पे शो हो रहा है fourteen thousand one sixty credit side में। It means इतना अमाउंट हमें पे करना है जिस पार्टी से हमने रेंट का सर्विस लिया है। आप यहाँ पे चाहें तो मंथ वाइज भी एंट्री पास कर सकते हैं। मंथ वाइज अगर आप रेंट पे करते हैं तो मंथ वाइज भी एंट्री पास कर सकते हैं। अगर आप सिक्स मंथ या फिर क्वार्टरली करते हैं तो क्वार्टरली भी एंट्री पास कर सकते हैं। तो आपको पेमेंट वाउचर सेलेक्ट कर लेना है। आप डेबिट करेंगे जिस पार्टी से आप इस सर्विस को ले रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप सिंगल सिंगल बिल का करेंगे तो आप डेबिट करेंगे सिंगल सिंगल बिल अमाउंट। अगर आप टोटल करना चाहते हैं तो हम टोटल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अगेंस्ट रेफरेंस में हमने दोनों इनवाइसेस को ले लिया है। अब यहाँ पे अगर आप बाय कैश करते हैं पे तो कैश को आप क्रेडिट कर लीजिए। बैंक से करना चाहते हैं तो यहीं से ऑल्ट सी प्रेस करके हम बैंक का लेजर क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ से मैंने एक्सिस बैंक का लेजर क्रिएट कर लिया है। आपका जो भी बैंक है वो आप टाइप कर लीजिए। अंडर हम क्रिएट करेंगे बैंक अकाउंट। बैंक अकाउंट से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करनी है। एंड यहाँ पे जो चेक नंबर है, किस चेक नंबर के थ्रू आप कर रहे हैं या फिर आप एन ई एफ टी कर रहे हैं, वो इन्फॉर्मेशन फिल कर लीजिए। एंड नरेशन में आप मार्क करना ना भूलिएगा कि किस किस मंथ के लिए आप रेंट पे कर रहे हैं। तो नरेशन में हम यहाँ पे मार्क करेंगे कि हम जो रेंट पे कर रहे हैं अप्रैल एंड मई मंथ के लिए कर रहे हैं, ट्वेंटी टू मेंशन कर दीजिए। नरेशन ऑलवेज आपको मेंशन करना चाहिए सो that आप जब भी इन फ्यूचर में नरेशन देखेंगे एंट्री की तो आपको रिकॉल हो जाएगा कि ये एंट्री आपने जो की है उसका पर्पस क्या है। नरेशन टाइप करने का यही पर्पस होता है। अब आप यहाँ देख सकते हैं इस पार्टी का जो अकाउंट है वो नील हो चुका है, डेबिट एंड क्रेडिट इक्वल हो चुका है। इस टाइप से आप एवरी मंथ मेंटेन कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि आपको कैसे रेंट की एंट्री पास करनी है विदाउट टीडीएस। टीडीएस हमें तभी डिडक्ट करना है जब हम थ्रेशोल्ड लिमिट को टच करते हैं, यानी कि जो उसका थ्रेशोल्ड लिमिट है टू लाख फोर्टी थाउजेंड है और यहाँ पे इसका जो टीडीएस रेट है वो टेन परसेंट है। प्लांट एंड मशीनरी का अगर आप रेंट सर्विस लेते हैं तो वहाँ पे टीडीएस रेट टू परसेंट है। थ्रेशोल्ड लिमिट सेम है, बस टीडीएस का रेट चेंज है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो डेफिनेटली आप प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है।
स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। बस आप सभी लोग का साथ एंड आप सभी लोग का सपोर्ट मुझे चाहिए। I wish ये जो रेंट वाली वीडियो मैंने आप लोग के साथ शेयर की है, ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रहा है। अगर हेल्पफुल रहा है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you and keep watching my videos.